हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे लैपटॉप जिन पर चल रहे हैं थर्टी फाइव थाउजेंड तक के ऑफर्स, यानी कि आपको यहाँ पर थर्टी फाइव थाउजेंड तक का डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हो कि अमेज़न में अभी जो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल चल रहा था वो तो तेईस तारीख खत्म हो गया है, लेकिन फिर भी अभी भी कुछ डिस्काउंट्स चल रहे हैं जहां पर आपको अठारह हजार से लेकर पैंतीस हजार तक का यहाँ पर आपको Laptops पर डिस्काउंट मिल रहा है। तो उन्हीं सारे लैपटॉप के बारे में आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, सारे स्पेसिफिकेशन बताऊंगा और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ ताकि आप लोग जाके सारे स्पेसिफिकेशन को खुद भी चेक कर पाए और आप अगर चाहो तो उसे परचेस भी कर सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा भी दूसरे लैपटॉप्स भी है, तो आप सीधे जब भी उस लिंक से जाते हो तो आपको कोई भी लैपटॉप वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर मैं आपको पूरे पांच लैपटॉप्स यहाँ पर बताऊंगा जिनमें अभी बहुत बड़ा ऑफर चल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा ही डिस्काउंट यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो उस लिस्ट में जो पहला लैपटॉप आता है वो है Asus TUF Gaming F fifteen laptop, जिसकी स्क्रीन साइज है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच जैसे कि सभी के होते हैं, और कोर आई फाइव प्रोसेसर पे चलता है टेंथ जनरेशन। और यहाँ पर आपको चार जी बी का ग्राफिक कार्ड मिलेगा और आठ जी बी रैम मिलेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इसके बाद पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी मिलेगा, मतलब फास्ट स्टोरेज तो है। लेकिन अगर यहाँ पे मुझे लगता है कि यार अगर यहाँ पे वन टी बी का हार्ड डिस्क होता और उसके बाद दो सौ छप्पन जी बी का हमें स्टोरेज मिल जाता, मतलब एस एस डी स्टोरेज मिल जाता, तो थोड़ा और बेटर रहता, क्योंकि हम इसको सिर्फ गेमिंग के लिए नहीं किसी और पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी है, तो मतलब यहाँ पे हम गेमिंग पर्पस और दूसरी चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी हमें हार्ड डिस्क के केस में मिल रही है। खैर अगर आप सिर्फ गेमिंग के लिए लेते हैं तब तो ये सफिशिएंट है और मैं तो कहूँगा मोर देन इनफ है, ठीक है। इससे ज़्यादा की आपको ज़रूरत पड़ेगी नहीं गेमिंग के केस में, ठीक है। और अगर साथ में आप कुछ और भी यूज़ करना चाहते हो उस लैपटॉप का, तो यहाँ पर आपको वन टी बी का हार्ड डिस्क और होना चाहिए था, ठीक है, जिसके लिए आप चाहो तो एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क ले सकते हो इसके अलावा। ओके गाइस, तो यहाँ पर हमें जो कलर मिल रहा है फोर्ट्रेस ग्रे कलर है और विंडोज टेन आपको यहाँ पे इंस्टॉल मिलेगा और साथ में यहाँ पे एक्सबॉक्स पीसी के लिए जो गेम पास होना चाहिए वो भी आपको मिल रहा है, ठीक है। तो मतलब ये एक बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है, अगर आप गेमिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो आपके लिए ये लैपटॉप बहुत बढ़िया हो सकता है। और अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर जो ऑफर चल रहा है वो छब्बीस हज़ार रुपये का ऑफर चल रहा है, जैसा कि मैंने बताया था अठारह हज़ार से पैंतीस हज़ार तक का ऑफर चल रहा है यहाँ पर। तो इस लैपटॉप पर जो ऑफर चल रहा है अभी वो छब्बीस हज़ार का आपको डिस्काउंट यहाँ पर मिल रहा है। बाकी अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो आपको सेवन ट्वेंटी पी का वेब कैम मिलेगा। वेब कैम की क्लैरिटी हमेशा बहुत ख़राब रहती है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको वेब कैम बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है। तो ये एक अच्छा पैकेज रहेगा। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी आपको आपको मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इसके वजह से मैं इस लैपटॉप की तरफ अट्रैक्ट हुआ हूँ। बाकी आप चेक कर सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।
और अब सेकंड लैपटॉप ये भी Asus का ही है और यहाँ पर भी आपको आई फाइव टेन जनरेशन मिल रहा है और साथ में फिफ्टीन इंच की स्क्रीन है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की और साथ में चार जी बी का ग्राफिक कार्ड मिल रहा है और आठ जी बी रैम भी मिल रहा है। और गाइस अब इस लैपटॉप में हमें one T B hard disk देखने को मिल रहा है और दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी है। तो मतलब गेमिंग के लिए तो वैसे भी है ही अच्छा और ऊपर से हमें यहाँ पर दूसरे कामों के लिए अच्छा खासा स्टोरेज भी मिल रहा है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। और अब यहाँ पर हम देखें तो यार ये है सिक्सटी थ्री थाउजेंड का और अगर आप इस लैपटॉप को देखो तो ये आपको मिलेगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड, मतलब तीन हज़ार रुपये का यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, वो सिर्फ हुआ है इस चीज़ की वजह से one T B hard disk आपको यहाँ पर मिल रहा है, जिससे आप फ्यूचर में इस लैपटॉप से कुछ और भी काम कर सकते हो। हालांकि उसमें भी ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, लेकिन यार अपन गेमिंग के लिए ले रहे हैं तो मतलब अब उसमें हम क्या ही करेंगे, तो लेकिन ये चीज़ गेमिंग के लिए भी है और इस चीज़ के लिए भी है, ठीक है। साथ में हमें मिल रहा है यहाँ पर विंडोज़ टेन और फोर्ट्रेस के कलर में कोई डिफरेंस नहीं है और हैवी तो वो भी है, हैवी तो ये भी है। और साथ में आपको यहाँ पर वही सेम चीज़ एक्सबॉक्स का गेम पास मिल रहा है पीसी के लिए, ठीक है। तो मतलब ये एक अच्छा ऑप्शन है। अगर मुझे इन दोनों में से कोई एक लेना पड़ता तो यार मैं तो ये लेता, क्योंकि प्लान्स होते हैं ना, इंसान के प्लान से चेंज होते रहते हैं। उस टाइम अपन नया लैपटॉप तो नहीं लेने जाएंगे ना, तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये ज़्यादा देखिए मैं अगर लेता तो इसी को परचेस करता, ठीक है। मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ, बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो गाइस अब मेरा आ गया है फेवरेट डेल। एक लैपटॉप डेल का मैं हमेशा हर वीडियो में इंक्लूड जरूर करता हूँ, वो इसलिए है क्योंकि डेल ने मतलब मुझे पिछले सात साल से मैं डेल के दो लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ, मुझे कभी कोई तकलीफ नहीं थी, इस वजह से हमेशा मैं डेल को यूज़ करता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको सेवेंटी टू थाउजेंड का मिलेगा, लेकिन यार गाइस जो डेल जो एक्सपीरियंस देता है ना वो कहीं और इतना देखने को मिलता नहीं है, ठीक है। तो अब देखते हैं फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का स्क्रीन है, तो मतलब बहुत अच्छी बात है ये सब में है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, अगर हम देखेंगे इन दोनों का तो वन फोर्टी फोर है, तो मतलब यहाँ पर आपको जो स्पीड है वो आसूस में ज़्यादा बेटर मिलेगी। और आपको यहाँ पर आठ G B RAM, one T B का हार्ड डिस्क और two fifty G B S S D, मतलब ये चीज़ तो बहुत अच्छी होती है, हमेशा ये चीज़ बहुत अच्छी रहती है। अगर एक लैपटॉप आप ला रहे हो पाँच से सात साल के लिए तो मतलब ये चीज़ तो हमेशा देख लेना, क्योंकि पाँच से सात साल में अपने प्लान चेंज होते रहते हैं। तो हमेशा आप सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार का लैपटॉप परचेस करोगे तो मतलब यार आ, इतना मज़ा नहीं आने वाला है, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर चार जी बी का एनवीडिया ग्राफिक कार्ड आपको मिल जाएगा, मतलब गेमिंग में तो कोई कमी छोड़ी ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आप डेल का लैपटॉप ले रहे हो तो यहाँ पर गेमिंग के साथ वो कोई कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे, बिल्कुल नहीं, क्वालिटी है ही है, साथ में गेमिंग के लिए आपको सब कुछ मिल रहा है और ऊपर से डेल का नाम मिल रहा है, जिस वजह से आपको भरोसा कर सकते हो कि यार यहाँ कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। लेकिन इन सब चीज़ों के लिए आपको दस हज़ार रुपये यहाँ पर ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, ठीक है। ये तो सब डेल लवर्स की बात होती है, बाकी यार देखो गेमिंग के आसूस भी चलता है, सारे लैपटॉप्स चलते हैं, लेकिन एक जो होता है ना डेल का एक्सपीरियंस जो मेरा है उस हिसाब से मैं आपके साथ उस चीज़ को शेयर कर रहा हूँ।
अब आ जाते हैं फोर्थ लैपटॉप जो कि है एसर का। तो यार एसर दिखने में तो हमेशा कमाल का रहता है, लेकिन इस लैपटॉप के साथ क्या हो गया, इस लैपटॉप देखा जाए तो स्लिम लैपटॉप है और शाइनी सरफेस है इसका, सब कुछ बहुत बढ़िया है। लेकिन अक्सर जो एसर के लैपटॉप में देखने को मिलता है ना, कमाल कमाल के कलर होते हैं उसके, मतलब कमाल का डिजाइन होता है, कमाल का कलर होता है। तो मतलब यहाँ पर थोड़ा सा डिजाइन मुझे कहीं कमी लग रही है, लेकिन गेमिंग में यहाँ पर आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी, सब कुछ यहाँ पर मिल रहा है जो कुछ आपको चाहिए होता है। ठीक है, यहाँ पर इक्यासी हज़ार का लैपटॉप, मतलब बहुत ज़्यादा महंगा है, लेकिन यहाँ पर भी अभी पच्चीस हज़ार का डिस्काउंट चल रहा है। ठीक है, तो फिफ्टीन इंच का स्क्रीन है और इसके अलावा आपको यहाँ पर Intel i five ten generation मिल रहा है और ऊपर से आठ जी बी रैम है, five twelve G B S S D. यार मतलब गेमिंग के लिए तो कोई कमी नहीं है, देखा जाए तो सिर्फ गेमिंग करोगे तो ये बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन अगर कुछ और भी काम करो यार, अस्सी लैप अस्सी हज़ार का लैपटॉप ला रहे हो तो मतलब कुछ तो और करोगे ही ना। और विंडोज़ टेन यहाँ पर चल रहा है और इस थोड़ा सा लाइट वेट है ये। देखिए कि अभी इससे पहले कि हमने जो भी लैपटॉप देखे उनका टू पॉइंट थ्री के जी था, यहाँ वन पॉइंट सेवन के जी, मतलब वो एक अच्छी बात हो सकती है, गेमिंग लैपटॉप भी है और साथ में हैवी वेट भी नहीं है, तो ये एक अच्छी बात है। बाकी आप देख सकते हो आपकी पसंद है यहाँ पर। बाकी ये लैपटॉप का और थोड़ा लुक अगर हम देखें तो कलरिंग यार कमाल है यार, मतलब एसर का। और इसके अलावा हम देख लेते हैं यूएसबी पोर्ट वगैरह, तो यहाँ पर हमें एक यूएसबी पोर्ट मिल रहा है और एक टाइप सी पोर्ट मिल रहा है और कूलिंग के लिए हमें आउटलेट्स तो काफ़ी मिल रहे हैं और साइड में भी होगा, नीचे भी होगा, पीछे तो देखना पड़ेगा। और एनवीडिया जी फोर जी टी एक्स और यहाँ पर सारे डिटेल्स है आपके लिए, वही चीज़ है जो हमने अभी बात की थी। बाकी यार लुक अगर दूसरे लैपटॉप को कंपैरेटिवली देखें तो इसका लुक अच्छा है, लेकिन एसर के लैपटॉप का लुक इससे भी बढ़िया होता है। जो मैंने पिछले कुछ वीडियोस में बताया था उनके लुक इससे भी बढ़िया है। ठीक है, और अब चलते हैं हमारे लास्ट लैपटॉप, फिर से हम आ गए हैं एसुस पे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं आई सेवन टेन जनरेशन है यहाँ पर, मतलब सारे अभी तक जो भी मैंने बताया था सब आई फाइव टेन जनरेशन चल रहे थे, लेकिन ये चल रहा है आई सेवन टेन जनरेशन। मतलब यार परफॉर्मेंस में तो मतलब परफॉर्मेंस तो मजा इंटू हंड्रेड आने वाला है आपको यहाँ पर। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको चार जीबी का ग्राफिक कार्ड मिल रहा है, जो कि बहुत कमाल की बात है। मतलब ग्राफिक कार्ड ही तो एक ऐसी चीज़ होती है यार जिसकी वजह से गेम स्मूथली चलते हैं एकदम मक्खन की तरह। और इसके अलावा आठ जीबी का रैम मिल रहा है, पाँच सौ बारह G B S S D. अगर यहाँ पर थोड़ा सा वन टी बी का हार्ड डिस्क दे देते तो और भी मजा आ जाता, क्योंकि प्राइस के हिसाब से अगर वन टी बी का हार्ड डिस्क हमें देखने को मिल जाता तो अच्छा लगता। लेकिन ये प्राइस सिर्फ और सिर्फ इस आई सेवन की वजह से गाइस, आई सेवन आपको बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। ठीक है, बाकी आपको विंडोज टेन मिलेगा, फोर्ट्रेस ग्रे कलर है, सभी के फोर्ट्रेस ग्रे कलर ही थे। और इसके अलावा टू पॉइंट थ्री मतलब हैवी वेट तो है ही है। उसके अलावा आपको यहाँ पर एक्सबॉक्स का गेम पास फिर से मिल रहा है। ये मतलब आसूस के लैपटॉप में एक खास बात होती है कि यहाँ पे आपको ये मिल रहा है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पे अठारह हज़ार रुपये का मतलब आपको यहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो मतलब अगर आप इन्वेस्ट कर सकते हो एटी टू थाउजेंड तक, तो मेरे हिसाब से आपको इस लैपटॉप पर इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि आई सेवन है। और आई सेवन लेने का फायदा मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली में होता क्या है। होता है ना कि मतलब जब अपन एक लैपटॉप ले रहे हैं, ठीक है, उसके दो साल बाद अपना एक फ्रेंड लैपटॉप लेता है, तो दो साल बाद कुछ ना कुछ एडवांस चीज उस लैपटॉप में होती ही होती है। तो अपन को लगता है कि कहीं ना कहीं यार अपना लैपटॉप थोड़ा सा उससे पीछे रह गया, अब अपन को लैपटॉप अपग्रेड करने की जरूरत है।
ऐसी दिक्कत इसके साथ नहीं आएगी। अगर आप एक बार आई सेवन ले ले तो अगले छः सात साल के लिए तो आप पैक हो, मतलब आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपके लैपटॉप की परफॉर्मेंस आपके फ्रेंड के दो साल बाद लाए हुए लैपटॉप से कम है, ऐसा कभी भी आपको फील नहीं होगा। और हमेशा आपको अपने लैपटॉप पे काम करने की इच्छा होती रहेगी, क्योंकि आई सेवन बहुत बढ़िया, हालांकि आई नाइन भी आ गया, सब कुछ है, लेकिन फिर भी आई सेवन में अभी भी बात है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास अभी भी आई सेवन नहीं है, ठीक है। तो आई सेवन लोगे और एटी टू थाउजेंड का यहाँ पर आप खर्चा करते हो, आप करना चाहते हो, तो मतलब मैं तो आपको कहूँगा कि आप इसी लैपटॉप के साथ जाए, क्योंकि यहाँ पर आई सेवन मिल रहा है, बाकी सब में आपको आई सेवन नहीं मिल रहा है। बाकी गाइस गेमिंग में इसका कोई खास इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है, इन सभी के गेमिंग बहुत अच्छे हैं। अगर आप कोई भी लैपटॉप इनमें से लेते हो उन सभी में आपको गेमिंग के परफॉर्मेंस में कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। तो ऐसा मत सोचना कि एटी टू का थाउजेंड, एटी टू थाउजेंड का लैपटॉप लाएंगे तो ही हमें गेमिंग मजा आने वाला, नहीं तो नहीं आएगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। आई सेवन है, बस थोड़ा लेटेस्ट है यार, बस ये चीज़ है, ठीक है। तो गाइस मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया है, मैं कौन सा लूंगा ये भी मैंने बता दिया। अगर इन सब में से कोई एक लेना होता तो एटी टू थाउजेंड में मैं ये वाला लैपटॉप लेता, क्योंकि इसमें आई सेवन मिल रहा है। और मैं जब लैपटॉप लेता हूँ ना तो सिर्फ आज का देख के नहीं लेता हूँ, मैं अगले सात साल के लिए उस लैपटॉप को यूज़ करना हो, करना है, इस थिंकिंग के साथ मैं लैपटॉप लेता हूँ, ठीक है। तो अभी जो मैं एचपी का लैपटॉप लाया था ये भी मैं इसी थिंकिंग के साथ लेकर आया कि अगले पाँच छः साल के लिए मैं इस एचपी के लैपटॉप को यूज़ करूँगा, तो इसलिए मैं सेवेंटी थाउजेंड का अभी लैपटॉप लेकर आया हूँ, ठीक। इसके बीच हो सकता है मैं दूसरे लैपटॉप भी परचेस करूँ, लेकिन मेरा ये लैपटॉप भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि यार पुराना हो गया है, ठीक है, तो उस हिसाब से लेकर आया। तो गाइस उस हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो मुझे एटी टू थाउजेंड का ये वाला लैपटॉप सबसे ज़्यादा पसंद आया। बाकी आप डिसाइड कर सकते हो क्योंकि लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, बाकी बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस है, इसको डिटेल में अगर आप देखोगे तो बहुत कुछ नीचे लिखा हुआ है और भी, तो सारी चीज़ तो हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन आप आराम से जरूर बैठ के पढ़ सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में सभी लैपटॉप का लिंक मैं दे दूंगा ताकि आप लोग उसको जाके रेफर कर पाओ। तो गाइस यार वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना, इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।